नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, HIMACHAL_PRADESH में बीएससी नर्सिंग, पैरामेडिकल, साथ ही आपकी जो पीजी कोर्सेज है उनकी भी एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑनगोइंग है, तो आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। मैंने सारी डिटेल्स में आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करवा रखी है। तो आप हिमाचल नर्सिंग 2022 की प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें आपके HIMACHAL_PRADESH के जो जितने भी आपकी अपडेट हैं और आपके जो भी डाउट हैं, eligibility criteria, seat matrix, fees वगैरह, वो सारी जानकारी आपको उन वीडियोज़ में अवेलेबल करवा रखी है। तो उन वीडियोज़ के माध्यम से आप अपने जो भी डाउट है वो सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। HIMACHAL_PRADESH में दोस्तों आपके जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा वो AMRU Atal Ayurvigyan एवं अनुसंधान विश्वविद्यालय HIMACHAL_PRADESH atal medical and research university के द्वारा आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। चाहे आपका बीएससी नर्सिंग के एडमिशन प्रोसीजर हो, गवर्नमेंट कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो, या आपका जो भी पैरामेडिकल का है या पीजी कोर्सेज से रिलेटेड है, वो सारी सारी जो आपकी एडमिशन प्रोसीजर है वो आपके atal medical and research university द्वारा ही कंडक्ट करवाई जाएगी। तो इससे रिलेटेड आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे प्रोस्पेक्ट भी जारी कर रखा है। मैंने पैरामेडिकल और आपकी बीएससी नर्सिंग से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी वीडियोज़ में प्रोवाइड करवा रखी है। बीएससी नर्सिंग का कोर्स है वो ओनली फॉर फीमेल कैंडिडेट के लिए है, जो 2022 सेशन में एंट्रेंस एग्जामिनेशन के थ्रू आपके विभिन्न जो भी हिमाचल स्टेट में आपके गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस है उनमें आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में स्कोर के बेसिस पे ही आपका एडमिशन दिया जाएगा। आप यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो दो हज़ार रुपये आपके जनरल, ओबीसी और उनकी सब कैटेगरी के लिए हैं। बाकी जो अदर कैटेगरी है उनके लिए थाउजेंड रुपीज़ है। ऑफिशियल वेबसाइट आपकी ये दे रखी है। वैसे आपको एप्लीकेशन फॉर्म किस तरीके से फिल करना है, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझा रखी है, तो आपको उन वीडियोज़ के माध्यम से आपके जो भी डाउट हो सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। अब आप एक बार जो इंपॉर्टेंट डेट्स है वो आप ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आपके एप्लीकेशन फॉर्म थे वो 2 अगस्त से स्टार्ट हो चुके थे और 15 अगस्त तक आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। मतलब कि आज 11 अगस्त हो रखी है तो 4 दिन का समय बचा है, तो आप 4 दिन में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। 15 अगस्त के बाद में आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल नहीं कर पाएंगे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए, जिससे कि जो भी कैंडिडेट जिन्हें पता नहीं है अभी तक कि आपके HIMACHAL_PRADESH में बीएससी नर्सिंग या पैरामेडिकल या पीजी कोर्सेज के एप्लीकेशन फॉर्म अभी स्टार्ट हो चुके हैं, तो उन्हें ये जानकारी पहुंच सके और वो समय रहता ही अपना फॉर्म फिल करके अपना एंट्रेंस एग्जामिनेशन दे सकें। तो 15 अगस्त तक आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। 16 अगस्त को आप अपना जो भी कोई भी आपने अगर मिस्टेक कर रखी है एप्लीकेशन फॉर्म में तो उसको आप करेक्ट कर सकते हैं। आपके एडमिट कार्ड है वो 23 अगस्त को आपको जारी कर दिए जाएंगे। तो किस तरीके से एडमिट कार्ड डाउनलोड करने हैं उसका सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, जिसके माध्यम से आप अपना एडमिट कार्ड है वो step by step video follow करके डाउनलोड कर सकते हैं। एंट्रेंस एग्जामिनेशन 28 अगस्त को आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। ये आपके HIMACHAL_PRADESH में जो विभिन्न एग्जामिनेशन सेंटर आपको प्रोवाइड करवा रखे हैं, जो मैंने वीडियो में ऑलरेडी आपको बता रखे हैं कौन कौन से एग्जामिनेशन सेंटर होंगे, तो वहाँ पे आपके एग्जामिनेशन सेंटर है वो आपको मिलेंगे।
आपकी जो आंसर की है उनतीस से इकतीस अगस्त के बीच में आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अगर कोई भी ऑब्जेक्शन हो तो आप उसके लिए रेज कर सकते हैं। जो रिजल्ट आपका छः सितंबर, ये टेंटेटिव डेट दी गई है, आपकी कोई कंफर्म नहीं है, तो छः सितंबर की डेट दे रखी है और आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो भी छः सितंबर को आपकी जारी कर दी जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट शेड्यूल है आपका, जिससे कि आपके पास में आप पंद्रह अगस्त तक का आपके पास में टाइम है, तो आप उससे पहले ही आप पंद्रह अगस्त तक का वेट ना करें, क्योंकि कोई भी इशू हो सकता है, जैसे कि पेमेंट इशू हो जाएगा आपका, कोई ना कोई मिस्टेक हो जाएगी, कोई भी डॉक्यूमेंट आप प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे, तो आप समय से पहले ही अपना फॉर्म फिल कर दें। अब इसमें आपके ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज है वो केवल हिमाचल के जो रेजिडेंट है, हिमाचल के मूल निवासी हैं, उन्हीं को ही मिल पाएगी। गवर्नमेंट कॉलेज केवल दो ही दे रखी है आपकी, जिनमें आपकी सिस्टर निवेदिता आईजीएमसी के नाम से जाना जाता है, और सेकंड आपकी government college of Shri Lal Bahadur Shastri medical college जो नरचौक डिस्ट्रिक्ट मंडी में है। तो इन दोनों कॉलेजेज में आपकी टोटल गवर्नमेंट की 120 ही सीट है। ये मान के ना चले कि काफ़ी सारी सीटें हैं, 120 ही सीट है। आपका जो फोकस, आपका टारगेट है वो गवर्नमेंट सीट के लिए ही होना चाहिए। गवर्नमेंट सीट ईजिली मिल नहीं पाएगी, तो आपको अपना जो हंड्रेड परसेंट एफर्ट है वो देना होगा और एंट्रेंस एग्जामिनेशन में आपको अच्छा नहीं बहुत अच्छा स्कोर करना होगा, तो ही आप अपने लिए गवर्नमेंट सीट है वो कंफर्म कर पाएंगे। बाकी आपको जो सीट मैट्रिक्स है वो डिटेल में मैंने बता रखी है। अब ऑल इंडिया कैंडिडेट वो अप्लाई कर सकते हैं, तो इसमें आपके मैनेजमेंट कोटा के तहत जो सीटें हैं प्राइवेट कॉलेज में, तो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं उनके लिए आपका जो ये स्टेट कोटा के अलावा जो मैनेजमेंट कोटा है उसमें आप अपनी जो सीट है वो आप ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो देना ज़रूरी होगा। अब यहाँ पे जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं उनमें फिफ्टी परसेंट सीटें हैं वो स्टेट कोटा की है और बाकी फिफ्टी परसेंट सीटें वो मैनेजमेंट कोटा की है। तो मैनेजमेंट कोटा में अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं, फीमेल कैंडिडेट ही वो अपना एडमिशन है वो ले सकते हैं, लेकिन एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बेसिस पे। इसमें भी काउंसलिंग पार्टिसिपेट करना होगा, इसमें भी आपके जो कंपटीशन है वो आपका काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि लिमिटेड सीटें ही होती है प्राइवेट में भी, ऐसा नहीं कि काफ़ी ज़्यादा संख्या में होती है, तो इसके लिए भी आपको अच्छा स्कोर चाहिए होगा। अब एक बार आप सिलेबस ज़रूर देख लीजिए, ये ऑफिशियली प्रोस्पेक्ट है, मैं उसी के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं उनके ये भी एक ही जीके भी पूछा जाएगा, तो इस बार आपका जीके का पोर्शन नहीं पूछा जाएगा, जीके की जगह आपको नर्सिंग एप्टीट्यूड का पोर्शन है वो पूछा जाएगा। तो इसमें आपकी BIOLOGY, CHEMISTRY और PHYSICS ये eleven twelfth NCERT based complete पूछी जाएगी। English GRAMMAR आपकी आने वाली है और नर्सिंग एप्टीट्यूड, सभी में ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे। टोटल आपके हंड्रेड क्वेश्चन आने वाले हैं, नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, दो घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा और हर एक क्वेश्चन का एक मार्क्स रहेगा, तो आपको पूरे के पूरे क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करने हैं, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, तो इसलिए आपके लिए ये भी फ़ायदा रहेगा। अब आप अपने लिए प्रिपरेशन किस तरीके से करें PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY और English GRAMMAR की, तो दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में E-BOOK प्रोवाइड करवा रखी है। अगर आप उन ई बुक्स को अच्छे से फॉलो करते हैं, आप BIOLOGY, CHEMISTRY, PHYSICS और English GRAMMAR की हंड्रेड परसेंट मैं श्योरिटी के साथ कहता हूँ आपका इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन इन पोर्शन का देखने को नहीं मिलेगा, चाहे PHYSICS हो, CHEMISTRY हो या BIOLOGY या English GRAMMAR का।
अब नर्सिंग एप्टीट्यूड का सिलेबस मैंने ऑलरेडी बता रखा है, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट का ये रहता है कि सर सिलेबस क्या आएगा। एक सेपरेट वीडियो ही प्रोवाइड करवा रखा नर्सिंग एप्टीट्यूड सिलेबस का। आप जैसे नर्सिंग एप्टीट्यूड सिलेबस EXAM मित्र आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो वीडियो आ जाएगा, उसमें आपको सारा सिलेबस आपको बता रखा है। और नर्सिंग एप्टीट्यूड से रिलेटेड मैं कोशिश करूँगा कि आपको वीडियोज़ है वो प्रोवाइड करवा सकूँ। तो इस तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। अब जो आपको ऑब्जेक्टिव और थ्योरी बेस्ड PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY की E-BOOK प्रोवाइड की गई है और साथ ही ENGLISH GRAMMAR की अवेल किस तरीके से कर सकते हैं, प्रोसेस बिल्कुल सभी की सेम सी है। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको अवेल करना है। दोस्तों समय बिल्कुल कम बचा है, आप इन E-BOOKS के माध्यम से अपना सिलेक्शन है वो 100% कंफर्म कर सकते हैं। डिपेंड करेगा आपके एफर्ट पे और आपकी कंसिस्टेंसी पे। तो आप इनको अवेल करके आप अपना जो सिलेक्शन है वो सुनिश्चित ज़रूर करें। आपको अलग-अलग बुक रीड करने की आवश्यकता नहीं है। 3 इन 1 E-BOOK फॉर्मेट में ही अवेलेबल करवाई गई है। ये 3 इन 1 है, आपको तीनों सब्जेक्ट हैं दोनों क्लासेज के 11th और 12th के। ये OBJECTIVE BOOK है। इसी तरीके से आपके जो सब्जेक्टिव बुक है, जो थ्योरी बेस्ड बुक है, वो भी अवेलेबल करवा रखी है, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। 3 इन 1 PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY, ये थ्योरी बेस्ड बुक है। ENGLISH लैंग्वेज में पेपर होगा आपका, तो ये दोनों क्लासेस के तीनों सब्जेक्ट आपके इसमें कवर किए गए हैं। इससे आप अपने कंसेप्ट क्लियर कर सकते हैं। जो OBJECTIVE BOOK दी गई है उससे आप अपने जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है वो कर सकते हैं। अब ENGLISH GRAMMAR की अगर बात करें तो यहाँ पे आप ENGLISH GRAMMAR की बुक देख सकते हैं। इसमें सारा सिलेबस आपका कंपाइल किया गया, जैसे synonym, antonyms, noun, pronoun, adjective, आपके जो भी ग्रामर का सिलेबस है वो पूरा कंपाइल किया गया है। अब आप इसको भी लाइटली बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि जैसे आप BIOLOGY पे फोकस करते हैं उतना ही पोर्शन आपका ENGLISH GRAMMAR का भी है। तो 20 क्वेश्चन इसमें से भी पूछे जाएंगे, जो 20 मार्क्स आपको ये लग रहे हैं कि 20 मार्क्स ऐसे ही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो एक एक मार्क्स आपका सिलेक्शन है वो आपका सिलेक्शन करवा भी सकते हैं और एक मार्क्स से आपका सिलेक्शन है वो रुक भी सकता है। तो ये ENGLISH GRAMMAR की बुक भी अवेल कर सकते हैं। अवेल करने की प्रोसेस सेम है, जैसे आपको OBJECTIVE BOOK अवेल करनी है, ये चैप्टर वाइज हर एक क्वेश्चन का डिटेल आंसर सॉल्यूशन भी दिया गया है इसमें। तो आपको सिंपली करना क्या, बाय नाउ पे क्लिक करना है। जैसे बाय नाउ पे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें अपनी डिटेल फिल करनी है, जैसे कि अपना नाम, अपनी एक्टिव मेल आईडी, अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स, फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे पेमेंट के लिए पूछा जाएगा, आप PhonePe, Paytm, debit card, credit card या जो भी आपके पास में मोड हो उससे आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप अपनी E-BOOK को डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ से नहीं कर पाते तो जो ईमेल आईडी यहाँ आपने फिल की थी इस पर भी आपको एक पेमेंट कंफर्मेशन का मेल सेंड किया जाता है। उसी मेल में आपको आपकी E-BOOK डाउनलोड करने का लिंक भी सेंड किया जाता है, वहाँ से भी आप अपनी E-BOOK को डाउनलोड कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से थ्योरी बेस्ड बुक और इसी तरीके से आप ENGLISH GRAMMAR की बुक भी अवेल कर सकते हैं। दोस्तों समय बिल्कुल कम बचा है, सोच विचार करने में टाइम वेस्ट ना करें। अगर आपको अपना एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्रैक करना है, वो गवर्नमेंट सीट की 120 सीट ही है, मैं पहले भी आपको बता रखा है अच्छे से। तो इन 120 सीट के लिए ही सारे के सारे कैंडिडेट वो फाइट करेंगे। तो अब आप इनमें कहाँ जगह बना पाते हैं वो आप पे डिपेंड करता है। अगर आप इन E-BOOKS को अच्छे से अवेल करके अगर आप फॉलो करते हो तो 100% आप अपने लिए गवर्नमेंट सीट है वो कन्फर्म कर लोगे।
कोई भी डाउट हो, कोई भी इशू कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं, या मेरी जो पर्सनल टेलीग्राम आईडी है at the rate S C triple O seven, इस पर मैसेज करके भी जानकारी ले सकते हैं। बाकी की आपकी HIMACHAL_PRADESH के एडमिट कार्ड या काउंसलिंग एग्जाम रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको समय समय पर वीडियोज़ के माध्यम से हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।